Hello everyone, welcome to Literature Lovers with AKSRajveer. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है बढ़िया होंगे, फिट एंड फाइन होंगे। सो, साथियों, अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो प्लीज Literature Lovers चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको कोई भी कोर्स चाहिए, जो हमारे कोर्सेज चलते हैं पेड क्लासेस, तो उनमें से तमाम सारे कोर्सेज हैं जो Literature Lovers ऐप पर अवेलेबल हैं। ऐप को डाउनलोड करने के लिए लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। साथ में अगर आप सीधे डायरेक्टली गूगल प्ले स्टोर से भी हमारे ऐप को डाउनलोड करके वहां से हमारे कोर्सेज से जुड़ सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देर के, बिना किसी एड ब्रेक के आज की हम क्लास शुरू करेंगे। और आज की हमारी क्लास है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम पर है और पोएम है Love's Philosophy. बहुत ही बढ़िया पोएम है और बहुत इंटरेस्टिंग पोएम है। इस कंप्लीट जो है, अ, पोएम को हम अच्छे से पढ़ेंगे, एनालाइज करेंगे और चीजों को समझेंगे। क्या-क्या जरूरी पार्ट है इस पोएम का वो भी हम जानने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो थोड़ा सा, अ, बातचीत करेंगे हम लोग पोएट के बारे में। तो देखिए, जो पोएट है इस पोएम के, Love's Philosophy के, तो इस पोएम के पोएट जो हैं वो हैं आपके पीबी शैली, यानी Percy Bysshe Shelley. और पीबी शैली जो है रोमांटिक टाइम पीरियड के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएट, बोले तो रेवोल्यूशनरी पोएट कहलाते हैं। रोमांटिक टाइम पीरियड के रेवोल्यूशनरी पोएट कहलाते हैं। और जो लेटर जनरेशन ऑफ रोमांटिक्स है, तो लेटर जनरेशन ऑफ रोमांटिक्स में जो है पीबी शैली का नाम आता है। शैली का जो बर्थ है पीबी शैली का, तो ये पीबी शैली का बर्थ हुआ था कब? पीबी शैली का जो बर्थ है वो हुआ था, अ, 1792 के टाइम पीरियड में, और इनकी डेथ हो जाती है 1822 के टाइम पीरियड में। पीबी शैली ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्क लिखे हैं, जैसे स्काई लार्क है, वेस्ट विंड है इनकी पोएम, सेंसी है जो है इनका एक बेसिकली क्लोजेड ड्रामा है, प्रोमेथियस अनबाउंड है, हेलास करके एक वर्क है, और अलास्टर है, अलास्टर और स्पिरिट ऑफ सॉलिट्यूड। ऐसे ही बहुत सारे वर्क लिखे हैं आपके पीबी शैली ने। पीबी शैली की ये जो पोएम है जिसका टाइटल है Love's Philosophy, तो ये जो पोएम है Love's Philosophy, इस पोएम का जो पब्लिकेशन है, तो पब्लिकेशन कब हुआ था? पब्लिकेशन हुआ था इस पोएम का 1819 के टाइम पीरियड में, 22 ऑफ दिसंबर 1819। तो ये जो पोएम है 1819 के टाइम पीरियड में हुई थी। इस ईयर को आप कुछ ऐसे ही याद रख सकते हो जैसे जो 1819 था तो जॉन कीट्स की लाइफ का ये बहुत ही प्रोडक्टिव ईयर था, one of the wonderful year. इस पोएम को पहली बार 1819 के टाइम पीरियड में एक जो है बेसिकली जर्नल में, या तो कहें आप पीरियोडिकल, जो दी इंडिकेटर नाम का था, तो उसी में पब्लिश करवाया गया था। इंडिकेटर नाम के एक पीरियोडिकल में इसे पब्लिश करवाया गया था 1819 के टाइम पीरियड में। बाद में जो ये पोएम है तो ये कलेक्शन में पब्लिश्ड हुई थी और इस पोएम को फिर बाद में जो है पॉस्थमसली पब्लिश करवाया गया था, क्योंकि शैली की जो डेथ है वो हो जाती है 1822 के टाइम पीरियड में, और शैली की डेथ के बाद लेटर ऑन पीरियड में ये जो पोएम है तो पब्लिश करवाई गई थी। ठीक है, इसके बाद अगर गाइस बात करें इस पोएम की, तो इस पोएम में अगर आप देखें तो आपको कुल मिलाकर के 16 लाइंस मिलने वाली हैं और 16 लाइंस में से ये एक स्टैंजा यहां तक आता है and the second one stanza यहां तक है, यानी ये दो स्टैंजास में डिवाइडेड पोएम है। और दोनों स्टैंजास में अगर राइमिंग स्कीम की मैं बात करूं तो A B A B C D C D करके इसकी राइमिंग स्कीम है। यानी अगर पहले स्टैंजा को देखें और सेकेंड स्टैंजा को भी इंडिविजुअल अगर आप देखें तो आपको ए बी ए बी और सी डी सी डी करके राइमिंग स्कीम इसकी मिल जाती है इस पोएम की। ये जो पोएम है तो गाइज ये पोएम बातचीत करती है नेचुरल एलिमेंट्स की और साथ में बातचीत करती है लव की। यहां जो इस पोएम में जो इमोशंस हैं उन इमोशंस को बहुत ही बेसिकली अगर आप कहें तो पीबी शैली ने एक कनेक्शन को यहां पर एक्सप्लोर किया है और कनेक्शन जो है वो नेचुरल वर्ल्ड के साथ अगर हम देखें तो जो कनेक्शन है एक नेचुरल वर्ल्ड, तो एक साइड जो है शैली नेचुरल वर्ल्ड दिखाते हैं और दूसरी साइड जो है वो खुद दिखाते हैं। कुल मिलाकर के जो पोएट की डिजायर है वो दूसरी साइड हमें नजर आती है, यानी पोएट की डिजायर और नेचुरल वर्ल्ड, ये दोनों चीजें साइड बाय साइड चलती हैं इस वाली पोएम में, है ना। और ये पोएम एक लैंडमार्क है अपने आप में ही, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। पोएट का कहना है कि अगर नेचुरल वर्ल्ड में ऐसी यूनिटी है तो फिर पोएट की दुनिया में, यानी पोएट और पोएट की बिलवेड के बीच में भी कुछ ऐसी ही यूनिटी होनी चाहिए। Love's Philosophy अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग पोएम है, बहुत ही जबरदस्त पोएम। जो मैंने पोस्थमस पब्लिकेशन की बात करी थी तो मैं आपको यहां पर बता देना चाहूंगा कि ये जो पोएम है फाइनल जो कलेक्शन में पब्लिश्ड हुई थी तो पीबी शैली की कुछ पोस्थमस पोएम्स आई थी 1824 के टाइम पीरियड में, जब जो है इनकी वाइफ मैरी शैली ने एडिट करा इन पोएम्स को और एडिट करने के बाद बेसिकली जो है इस पोएम को पब्लिश किया था। इस पोएम में कई सारे आपको डिवाइसेस यूज करते हुए दिखेंगे आपके शैली, यानी डिफरेंट टाइप के जो है लिटरेरी जो डिवाइसेस हैं उन लिटरेरी डिवाइसेस को शैली ने बड़े अच्छे से यूज किया है इस पोएम में। अब आइए हम लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं तो फिर हमारी चीजें और भी क्लियर हो जाएंगी। बस आपको माइंड में यह रखना है कि जो पोएट है Natural world and the desire of poets, या पोएट की डिजायर और नेचुरल वर्ल्ड के बीच में, आ, कनेक्शन आपको नजर आने वाला है। पोएम कुछ ऐसे बिगिन होती है, the fountains mingle with the river. Poet का कहना है कि देखो ये जो मिंगलिंग है, यानी कि पोएट कई बार स्ट्रेस भी देता है यहां पर, क्योंकि पोएट की कहीं ना कहीं इच्छा है कि वो किस करे, तमाम सारी चीजों की बात करता है, मैं समझाते हुए चलूंगा। So the fountains mingle with the river, यानी कि जो झरने हैं, the fountains यानी जो झरने हैं, मिंगल विद the river, मिल जाते हैं किससे? रिवर के साथ। यानी जो झरने हैं वो नदियों से मिलते हैं, या जो फव्वारे हैं वो नदियों से मिल जाते हैं। तो देखो एक बात आप समझो कि नेचुरल वर्ल्ड में ऐसी कोई बाउंड्री नहीं है कि नहीं मिलना नहीं, मतलब वो मिल सकती हैं, उनके लिए कोई बाउंडेशन नहीं। And the rivers with the ocean, और जो नदियां हैं वो सागर से मिलती हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है इनके मिलन में। यानी अगर इनका मिलन होना है, इनको मिलना है, मिंगल होना है, तो इनके मिंगलिंग में किसी भी टाइप की बाउंड्री नहीं है, चाहे वो झरने रिवर से मिले या फिर जो रिवर्स है वो ओशन से मिले। The winds of heaven mix forever, और जो इस वातावरण की जो हवा है या आसमान में जो हवाएं हैं वो एक दूसरे से मिक्स रहती हैं, उसमें भी कोई रोक टोक नहीं है कि भाई मिक्स नहीं होना, चाहे वो ऑक्सीजन हो, कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड हो, या फिर नाइट्रोजन हो, या कोई भी गैस हो, किसी भी टाइप की गैस, वो सारी मिलती है विद अ स्वीट इमोशन। और ये जब मिलती है ना तो इनके बीच की जो भावना होती है वो बड़ी मधुर भावना होती है। एक बहुत ही स्वीट इमोशन है इनके बीच में जब ये मिलती है। ऐसा नहीं है कि मतलब कोई इमोशन नहीं है, इमोशन है और बहुत ही स्वीट। लेकिन अगर ह्यूमन बीइंग के मिलने की बात करी जाए और ऐसे मिलने लगे तो लोगों को बड़ी दिक्कत होती है। शायद शैली का यही कहना होगा आगे। So winds of heaven mix forever, heaven की जो हवाएं हैं वो हमेशा के लिए मिल जाती हैं, घुल मिल जाती हैं, मिलन हो जाता है उनका विद अ स्वीट इमोशन। मिलती हैं तो किसी तरह का भेदभाव नहीं, कोई दूरी नहीं। Nothing in the world is single. अब देखो यहां पर पोएट कहना चाहता है कि इन दिस वर्ल्ड, ये जो पूरी दुनिया है, तो कुछ भी nothing in the world is single, कुछ भी सिंगल नहीं है। Nothing in the world is single, संसार में कुछ भी अकेला नहीं है, अलग नहीं है, है ना। Nothing in the world is single, all things by Allah divine. और सभी जो चीजें हैं, ऑल थिंग्स, सारी चीजें बाय अल्लाह डिवाइन, मतलब एक जो ईश्वर का जो कानून है उससे सब बंधी हुई है। ऐसा नहीं है कि मतलब कोई कानून नहीं है वो बंधी नहीं है, एक ह्यूमन बीइंग के लिए अलग ही बात है, लेकिन इन सब के लिए भी देखिए बहुत सारे जो डिवाइन लॉ है उनके साथ ये सारी चीजें बढ़िया से मिक्स्ड हैं, मिली हुई हैं, जुड़ी हुई हैं। In one another's being mingle. और एक बात और सुन लो कि ये एक दूसरे से, मतलब एक जो ईश्वर का नियम है, ये संसार के नियम नहीं है, यहां पर किसी का शासन नहीं है, ये सब ईश्वर के नियम में सारी चीजें एक दूसरे से क्या है। Nothing in the world is single. Poet का कहना है कि कुछ भी सिंगल नहीं है, सब मिंगल है। हम ही है, एक पोएट का कहना है जो हम मिंगल नहीं है। Nothing in the world is single and all things by a law divine. और सारी जो है ईश्वर के जो भगवान का, परमात्मा का जो नियम कानून है, और अपने नियम कानून से सब बने हैं। क्योंकि देखिए एक जो फाउंटेन है, जो झरना है, वो रिवर से मिलेगा, है ना, ये फव्वारा जो है वो रिवर से मिल जाएगा, रिवर ओशन से मिलेंगे। ये सारे ईश्वर के शाश्वत नियम है। All things by a law divine, सारी ईश्वर के इस कानून में बिल्कुल जुड़ी हुई है। In one another's being mingle, और एक दूसरे के एग्जिस्टेंस में, इन वन अनादर्स बीइंग, एक दूसरे के एग्जिस्टेंस में घुली मिली हुई है। यानी देखो इन सब का अपना अपना महत्व है और उसी महत्व के साथ ये एक ही भाव से घुली मिली है। Why not I with thine. तो पोएट का कहना है कि जब ये सब कुछ मिंगल है, भाई जब कोई ज्यादा खुश हो और उसके बीच में आप दुखी हो तो आपको, यानी दुनिया में सबके पास खुशी हो और आपके पास दुख हो, गम हो, तकलीफ हो, तो आपको लगने ही लगता है कि यार सारे लोग खुशी हैं, सबके पास हैप्पीनेस है, एक मैं ही हूं क्या जो ईश्वर मुझे दंड दे रहा है। तो यहां पर पोएट क्वेश्चन मार्क लगा के पूछ रहा है, why not I with thine. जब सब मिंगल हैं तो मैं सिंगल क्यों हूं, मैं तुम्हारे साथ क्यों नहीं। Why not I with thine, मैं क्यों तुम्हारे साथ नहीं। ये पहला स्टैंजा है और यहां पर देखिए नेचुरल वर्ड एंड पोएट की डिजायर, ये दोनों चीजें आपको साफ-साफ नजर आ रही हैं, है ना। नेचुरल वर्ड और जो पोएट की डिजायर है वो साफ-साफ आपको नजर आ रही है, नजर आ रही है ना, बिल्कुल। अब देखिएगा फिर से अगला स्टैंजा, सी, देखो, the mountains kiss the high heaven, see the mountain kiss the high heaven. देखो उन पर्वतों को, उन पर्वत की चोटियों को कैसे आसमान को चू रहे, चूम रहे हैं। मतलब एक लंबी लंबी जो लंबे जो ऊंचे ऊंचे जो पर्वत हैं, see the mountain kiss high heaven, देखो आसमान को चूम रहे हैं, मतलब ये चूमते हुए नजर आ रहे हैं। अभी तो पोएट कह रहा था कि हम मिल नहीं पा रहे हैं, सब कुछ मिले हुए हैं, अब चूमने की बात चल रही है, क्योंकि यहां पर किस किस किस, ये किस ही बताता है कि शायद पोएट के अंदर एक डिजायर है, he wish to kiss the beloved.
So see the mountains kiss high heaven, see देखो वो जो माउंटेन्स हैं, वो जो पर्वत हैं, ऊंचे ऊंचे पर्वत कैसे आसमान को चूम रहे हैं। And the waves clasp one another, और जो सागर की लहरें हैं, क्लैस्प वन अनादर, जो सागर की लहरें हैं ना, वो एक दूसरे से लिपटी हुई हैं और लिपटे हुए घूम रही हैं। मतलब इमेजिन कीजिए कि जो लहरें होती हैं वो कैसे मिली हुई हैं। तो पोएट यहां पर फिर से कह रहा है and the waves clasp one another, और जो लहरें हैं वो एक दूसरे से लिपटी हुई हैं, गले लगी हुई है। मतलब पोएट की भी डिजायर है कुछ ऐसी। And no sister flower would be forgiven, और हां, no sister flower would be forgiven if it disdained its brother. देखो एक बात बताऊं कि उन पोएट का कहना है कि अगर सिस्टर फ्लावर है कोई तो उसको माफ बिल्कुल नहीं किया जाएगा if it disdained its brother, यानी कि अगर अपने भाई की वो अवज्ञा करती है, उसकी बात नहीं मानती, उसकी बात को नहीं मानती, तो जो सिस्टर फ्लावर है उसको माफ नहीं किया जाएगा। पोएट का, पोएट को लगता है कि मतलब इस दुनिया में क्या है कि इस दुनिया में कुछ ऐसा है कि अगर हम मिंगल हो तो दिक्कत है, हम सिंगल हैं तो सब लोग खुश हैं, और मिंगल हो गए तो गड़बड़ है। तो no sister flower would be forgiven, यानी उस सिस्टर फ्लावर को कोई माफ, माफ नहीं किया जाएगा। क्यों? If it disdained its brother, यानी कि यदि इसने अपने भाई का तिरस्कार किया, मतलब जो उसका भाई है, मान लीजिए कोई फ्लावर है और फ्लावर का भाई हो, तो अगर उसकी सिस्टर कुछ ऐसा करेगी तो थोड़ा उसको माफ नहीं किया जाएगा, है ना। क्यों? क्योंकि ये हमारी आपकी दुनिया है ना, हमारी आपकी दुनिया में ऐसा होता है। बाकी चाहे वो पहाड़ आ, आसमान को चूमे या फिर वेव गले लग जाएं, लिपट जाएं एक दूसरे से, कोई मना नहीं करने, हम लिपट गए तो आतंक हो जाएगा। And the sunlight clasps the earth, और देखो सूर्य का जो प्रकाश है पृथ्वी को कैसे भर ले रहा है। And the sunlight clasps the earth, और सन को भी देख लो, बस यही दिक्कत है कि सिस्टर फ्लावर को कोई माफ नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसने भाई की बात नहीं मानी, वो मिल गई जा करके। तो ये दुनिया की हमारे बात है। बाकी देखो नेचर में सनलाइट पूरी पृथ्वी को ढक लेती है, क्लैस्प कर लेती है, गले लगा लेती है। And the moon beams kiss the sea, और चांद की किरणों को देखो कैसे वो समंदर को चूमती हुई नजर आती है, यानी वो भी किस कर रही है। पोएट का, शैली का कहना यही है भाई, एक हम ही बचे हैं जो किस नहीं कर पा रहे और एक हम ही बचे हैं जो हम मिल नहीं पा रहे हैं। तो इसीलिए कहते हैं and the moon beams kiss the sea, और जो चंद्रमा की किरणें हैं ना वो समंदर को किस कर रही हैं। What are all these kissings worth.
वैसे पोएट का कहना है कि एक बात बताओ, फिर इन सब किसेस का क्या महत्व है? कोई महत्व नहीं है, क्योंकि सबको ही तो बढ़िया सब कुछ कर ले रहा है, किस कर रहे हैं, मिल जा रहे हैं, और हम what are all these kissings worth, क्या है इन सारे किसिंग्स, इन कामों की कीमत, क्या है इन सब कामों की कीमत? क्यों? If thou kiss not me, यदि तुम मुझे नहीं चूम सकती तो फिर इन सब का कोई मतलब नहीं है, वो सब कर रहे हैं, उनका सब अपना चल रहा है, इधर हमारी ही दिक्कत है, है ना। Yes, if thou kiss not me, यदि तुम मुझे नहीं चूम सकती तो फिर इन सब का कोई महत्व ही नहीं बचता, यानी ये सब कुछ बेकार है, क्योंकि हमारी जिंदगी तो यही। तो पोएट अपनी इसी बात के साथ देखिए किस किस मतलब ये कहीं ना कहीं अगर उस पर एम्फेसिस देने की कोशिश कर रहा है कि मैं तुम्हें चूम नहीं सकता तो फिर इन सब का कोई मतलब नहीं, महत्व ही नहीं बनता, कोई महत्व नहीं है। Yes, if thou kiss not me. तो गाइज ये जो पोएम है कहीं ना कहीं लव की फिलॉसफी, यानी फिलॉसफी यानी रीजन, क्योंकि देखो फिलॉसफी का मतलब ही है तर्क। तो यहां पर कई सारे आपको देखिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आर्गुमेंट नजर आ रहे हैं शैली की बातों में। शैली तमाम तरह के आर्गुमेंट कर रहे हैं कि देखो ये बात सही है, सब कुछ ये हो रहा है, लेकिन हमारी जिंदगी कुछ ऐसी है। सो गाइज यही है आपकी पोएम। वैसे इस पोएम में डिफरेंट टाइप के फिगर ऑफ स्पीचेस का यूज भी करा गया है। जैसे जो आपको विजिबल फिगर ऑफ स्पीचेस नजर आते हैं, तो जैसे यहां पर देखें हाई हेवन, तो यहां पर आपको एलिटरेशन नजर आता है, साफ साफ एलिटरेशन नजर आ रहा है, है ना। और इसके बाद जैसे और भी अगर आप देखें फिगर ऑफ स्पीचेस में, तो आप चेक कर सकते हैं कि क्या कहीं पर ऐसा कुछ रिपीटिशन है। अगर ऐसा कहीं पर भी रिपीटिशन है तो आप कह सकते हो कि वो आ, मतलब एलिटरेशन है। वैसे मुझे यहां पर नजर आ रहा है हाई हेवन में। इसके अलावा इसमें मेटाफोरिकल लैंग्वेज भी यूज करी गई है। पोएम बहुत जबरदस्त है और मेरे साथ ट्यून रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद, क्योंकि आपने मेरे साथ इस पोएम को पढ़ा। और गाइज अगर आप इस चैनल पर नए आए थे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आपको किसी भी हमारे कोर्स से जुड़ना हो तो literature lovers app definitely you can download and you can join the course. So thank you so much for stay tuning with me. फिर से मिलेंगे किसी अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, रखिए अपना ख्याल, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।